दोस्तों, अगर सर्दियों में कोई कहे कि आप मीठा कम कर दीजिए या फिर आप बंद कर दीजिए तो ये काफ़ी मुश्किल साउंड करता है। और स्पेशली मेरे जैसे लोगों के लिए जो लोग काफ़ी फूडी हैं, उनके लिए लिटरली पनिशमेंट हो जाती है। सो, अगर आप भी मेरी तरह फूडी हो और मीठा छोड़ नहीं पा रहे हो तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक ऐसी सुपर यमी और हेल्दी रेसिपी जो कि इस सर्दी आपकी बॉडी को गर्म रखने वाली है, आपकी बॉडी की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने वाली है। अगर आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो आपके मोटापा कम करने में भी आपकी हेल्प करने वाली है और भी कई सारी बीमारियों में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल प्रूव्ड है। सो, हम जान लेते हैं वो कौन सी रेसिपी है, हम कौन सी डिश आज बनाने वाले हैं। But before that let's get started. Welcome back to 3D health, my name is Shrankhala Sharma और आज की जो रेसिपी है दोस्तों, वैसे तो ये प्रेगनेंसी के बाद जब डिलीवरी हो जाती है तो डिलीवरी के जस्ट बाद यानी कि विद इन फिफ्टीन डेज ये जो डिश है हर मदर को खिलाई जाती है, क्योंकि इसके अपने कई सारे फ़ायदे होते हैं। इसमें जो जो चीज़ें यूज़ हो रही हैं वो सारी गर्म तासीर की चीज़ें हैं। सो एक चीज़ मैं अभी क्लियर कर दूँ, ये जो रेसिपी है, ये जो डिश है सिर्फ आप सर्दियों में इंजॉय कर सकते हैं, गर्मियों में प्लीज़ इसे ज़्यादा ना खाएं। खा सकते हैं थोड़ा बहुत, बट बहुत ज़्यादा नहीं खा सकते। सो बेस्ट है आप इसे सर्दियों में इंजॉय करें, क्योंकि सर्दियों में आप इसे जितना चाहे खा सकते हैं, जब चाहे। सबसे पहले जान लेते हैं इसमें डालने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ें चाहिए। इसके लिए हमें टोटल छः चीज़ें चाहिए। पहली चीज़ घी, उसके बाद अजवाइन, उसके बाद बादाम, उसके बाद नारियल, उसके बाद गोंद चाहिए और उसके बाद गुड़ चाहिए। सो ये टोटल छः चीज़ें चाहिए और छहों चीज़ें ऐसी हैं जो कि काफ़ी हेल्दी हैं, जिनका टेस्ट अपने आप में बहुत अच्छा है और सबकी तासीर गर्म है। सो ये जो चीज़ें मिलके इस डिश को बनाने वाली हैं, एक्चुअली ये काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है। एक्चुअली ये हमारी बॉडी को अंदर से गर्म रखेगी। और अगर आप ये चीज़ बना के रख लेते हैं, एक चम्मच दो चम्मच अगर आप डेली भी खा रहे हैं तो भी आपके लिए काफ़ी है, क्योंकि जब आपका मीठा खाने का मन करता है, काफ़ी ज़्यादा क्रेविंग्स होती हैं, उस टाइम में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। सो जान लेते हैं इसको बनाना कैसे है। सबसे पहले हमें थोड़ा सा घी लेना है, उसके बाद उसमें लगभग दो चम्मच अजवाइन जो कि हमने ऑलरेडी क्रश करके रखी है उसको हम डाल के हल्का सा उसे रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद हमें जो गुड़ है, गुड़ के जो पीसेस हैं उनको हल्का सा क्रश करके डाल देना है और जैसे ही वो मेल्ट होने लगेंगे उसमें हमें बादाम का पाउडर जो कि हमने पहले से बना के रखा है, हमने जो नारियल है उसको भी हमने कद्दूकस करके रखा है यानी कि उसको ग्रेट करके रखा है, वो भी हम डाल देंगे। उसके बाद उसमें हम गोंद जो कि हमने पहले से फ्राई करके रखा है वो भी डाल देंगे और ये सारी चीज़ें डालने के बाद उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब ये मिक्सचर तैयार हो जाएगा उसको हम गैस से उतार लेंगे, गैस बंद कर देंगे। और अब ये सुपर हेल्दी जो डिश है आपकी रेडी है।
आप इस डिश को इंजॉय कर सकते हैं फीके दूध के साथ, यानी कि आप दूध ले सकते हैं इसके साथ, और फीका होगा तो ज़्यादा अच्छा है क्योंकि फीके दूध के साथ इस डिश का जो आपको टेस्ट आने वाला है वो एक्चुअल में आपको पता लगेगा। अगर दूध मीठा होगा तो फिर आपको इसकी मिठास आएगी नहीं। अगर आप चाहें तो इसे अकेले भी खा सकते हैं, बट मुझे ये स्पेशली फीके दूध के साथ बहुत ज़्यादा पसंद है। I hope दोस्तों आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो इसे बना के ज़रूर खाएं और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको कैसे लगी। होप सो काफ़ी सारे लोगों को ये रेसिपी पहले से पता होगी और पहले से वो लोग इंजॉय कर रहे होंगे, बट जिन लोगों को नहीं पता है आज के बाद इंजॉय ज़रूर। दोस्तों जैसा कि मैं पहले ही मेंशन कर चुकी हूँ, ये जो डिश है सिर्फ Winters के लिए है और Winters में और भी बहुत सारी चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए। लाइक हमें अपने स्किन का ध्यान कैसे रखना है, बालों का ध्यान कैसे रखना है, अपने वेट को कैसे कंट्रोल में करके रखना है और बढ़ा हुआ वेट है तो उसको कैसे रिड्यूस करना है, कैसे खुद की इम्यून पावर को हमें बूस्ट करना है, उसको एनहेंस करना है और कैसे अपनी पूरी बॉडी का ख्याल रखना है। इससे रिलेटेड कई सारी वीडियोस आपको विंटर केयर नाम की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। अगर आपने चेकआउट नहीं किया तो जाके ज़रूर चेकआउट कर लें। चैनल में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, अदरवाइज आपको सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। सो दोस्तों मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, stay healthy and stay happy. Thank you so much.